इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है Dr.Fone Phone Transfer ने, जिसकी मदद से आप अपना एंड्रॉयड का सारा डेटा iPhone पे, iPhone का सारा डेटा एंड्रॉयड पे, iPhone से iPhone और एंड्रॉयड से एंड्रॉयड सारा डेटा एक क्लिक की मदद से ट्रांसफ़र कर सकते हो। ये एक पीसी एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड करना है अपने पीसी में, आपको वहाँ पे दोनों डिवाइसेस को कनेक्ट करना है, डेटा टाइप सेलेक्ट करना है, स्टार्ट ट्रांसफ़र पे क्लिक करना है और एक डिवाइस का सारा डेटा दूसरे डिवाइस पे सीमलेसली ट्रांसफर हो जाएगा। Dr.Fone Phone Transfer का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर क्लिक कीजिए, इसको डाउनलोड कीजिए और चेकआउट जरूर कीजिए। Dr.Fone की तरफ से ये है 20% डिस्काउंट का कूपन कोड, इसको इस्तेमाल कीजिए और पाइए Dr.Fone के ऊपर 20% का फ्लैट डिस्काउंट। वीडियो के स्टार्टिंग में आपको Dr.Fone के बारे में बताया था, इस कूपन कोड को इस्तेमाल करके उस पर पाइए 20% का फ्लैट डिस्काउंट। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज का हमारा वीडियो है iOS 14 के एक नए लीक के बारे में, जहां पे iOS 14 के बारे में ऐसी खबर निकल के आ रही है कि इसके अंदर आपको देखने मिलेगा इंटरनल Call recording आईफोन्स के लिए। ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, बहुत ही वेलकमिंग न्यूज़ है। अगर ऐसा होता है तो ये जो है बहुत ही कमाल की बात होती है, बहुत ही अच्छी बात होती है। लेकिन ये जो न्यूज़ है, ये जो लीक है, ये कहाँ से आई है, इसका सोर्स क्या है और क्या ऐसा हो सकता है, क्या ये चीज़ पॉसिबल है या नहीं, इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। ये खबर निकल के आई है एक चाइनीज़ वेबसाइट के ज़रिए से जिसका नाम है ITHome। और ये जो वेबसाइट है इसने बताया है कि ये खबर निकल के आई है jailbreaking community से, जहां पे iOS 14 के एक इंटरनल बिल्ड में से ये screenshot जो आप देख रहे हो इसको निकाल कर लाया गया है, जहां पे बताया गया है कि आपको ऑडियो Call recording जो है उसका ऑप्शन देखने मिलेगा और ये चीज़ FaceTime calls के जो ऑडियो है उसको रिकॉर्ड करने के लिए भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे दो राय है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि ये चीज़ पॉसिबल है क्योंकि बहुत ज़्यादा iOS users जो है उनके डिमांड है। आप लोग जानते हैं, आप लोग भी बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कि Call recording कैसे करें iPhone के ऊपर। तो ये चीज़ बहुत लोगों का बोलना है, काफ़ी एक्सपर्ट्स का भी बोलना है कि ये चीज़ पॉसिबल है कि एप्पल लेके आए और ये रीजन स्पेसिफिक हो, यानी कि कंट्री स्पेसिफिक हो, एक एक कंट्री में जो है उसको धीरे धीरे वो लॉन्च करे जहाँ पे उसकी परमिशन गवर्नमेंट से उनको मिलती है, क्योंकि ये बहुत ही एक सेंसिटिव मैटर है, बहुत ही जो है एक लीगल मैटर है। Call recording का कोई भी जो बच्चों का खेल नहीं होता। बहुत सारे चाइनीज़ फ़ोन्स में आप देखते होंगे कि ये चीज़ देखने को मिलती है आपको Call recording का ऑप्शन, लेकिन एप्पल एक बहुत बड़ी कंपनी है, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा लीगल ट्रबल आ सकता है अगर वो ये चीज़ करती है तो डायरेक्टली वो लोग ये चीज़ नहीं करेंगे। तो ये एक राय है कुछ एक्सपर्ट्स की, और दूसरे कुछ एक्सपर्ट्स है खास करके जैसे कुछ वेबसाइट्स है नाइन टू फाइव मैक, उनका क्लेम ऐसा है कि ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, ये सिर्फ जो है इंटरनल बिल्ड में से आपको एक screenshot निकाल के उन्होंने दिखाया है जो कि सच्चा screenshot है, झूठा नहीं है, लेकिन ये सिर्फ एप्पल के एम्प्लॉयज़ के लिए टेस्टिंग पर्पस के लिए और Call recording पर्पस के लिए एप्पल ने वहां पे ये फीचर रखा है। लेकिन अगर एप्पल ये चीज़ दे भी देता है तो यहाँ पे एक डिस्क्लेमर है, एक लीगल नोटिस भी है जो आपको पढ़ना जरूरी है, तो वो भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप फोन में देखिए, कि आपको यहाँ पे साफ तौर पे लिखा है कि अगर आप इसको ऑन करते हो तो इनकमिंग और आउटगोइंग सारे कॉल्स जो है आपके iPhone पे वो रिकॉर्ड किए जाएंगे और आप एक्नॉलेज करते हो और आप एग्री करते हो, आप इससे राज़ी हो कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है, जिम्मेदारी आपकी है कि सारे पार्टीज जो कॉल पे है, चाहे आप हो चाहे सामने वाला हो, सबको ये आप अपनी तरफ से इन्फॉर्म करके बताएं कि ये कॉल जो है रिकॉर्ड हो रहा है और आपके एरिया के, आपके कंट्री के, आपके स्टेट के, आपके सिटी के उसके ऊपर जो है पूरी तरफ से आप कंप्लाई करते हुए आपकी कॉल रिकॉर्डिंग करें, वरना जो भी लीगल ट्रबल होगा उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। यहाँ पे और भी चीज़ लिखी हुई है दोस्तों नीचे, जहाँ पे लिखा है कि आप इस पे भी एग्री करते हो कि अपना डिवाइस जब ऑडियो कॉल रिकॉर्डिंग ऑन होगा वो किसी और के हाथ में नहीं देंगे, आप अपनी जिम्मेदारी के साथ जो है ऑडियो कॉल को रिकॉर्ड करेंगे। अब ये चीज़ देख लिया आपने दोस्तों, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, काफ़ी जो है बड़ी चीज़ है, क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज, बहुत सारे रीजन्स ऐसे होते हैं जहाँ पे it is completely illegal कि आप जो है किसी का ऑडियो रिकॉर्ड करें। अगर आप रिकॉर्ड करते हो तो आप खुद भी लीगल ट्रबल में आ सकते हो और अगर एप्पल आपको ये फैसिलिटी देता है तो एप्पल भी इसमें खिंचा जा सकता है, क्योंकि ये एक ऑडियो कॉल रिकॉर्डिंग डिवाइस बन जाएगा आपका iPhone, जो कि एक काफ़ी रिस्की मैटर है। तो क्या ये चीज़ पॉसिबल है? ये चीज़ पॉसिबल भी है और ये चीज़ पॉसिबल भी नहीं है, ऐसा बोला जा सकता है, क्योंकि अभी जो है WWDC 2020 जो है वो 22 जून को होने वाला है एक ऑनलाइन इवेंट के जरिए से, जहां पे एप्पल iOS 14 और उसके सारे फीचर्स हमारे सामने लेके आएगा, जब हमको सब चीज़ें पता चलेगी। लेकिन ये जो एक सेंसिटिव मैटर है, इस पर क्वेश्चन मार्क लगा रहेगा जून 22 तक, जब हमको पता चलेगा कि ये चीज़ एक्चुअल में हमको अपने iOS devices में देखने मिलेगी या देखने नहीं मिलेगी। ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि iOS 14 के लॉन्च इवेंट में एप्पल ये चीज़ को अनाउंस ना करे और इसको टेस्टिंग पर्पस के लिए रखे कि किस तरीके से जो है इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में और स्टडी जो वो लोग करे और लेटेस्ट स्टेजेस पे iOS 14 के आगे वाले बिल्ड्स जो आएंगे उसके अंदर कभी ये चीज़ एप्पल दे सकता है। मेरी राय अगर इस चीज़ के ऊपर मैं बताऊं दोस्तों कि आ सकता है नहीं आ सकता है, मैं क्या सोचता हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि 80 टू 90% चांस है कि ये चीज़ आपके iPhone पे नहीं आएगी, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव मैटर है और इतना आसान नहीं है कॉल रिकॉर्डिंग को एनेबल करना एप्पल के लिए, क्योंकि आप जानते हैं जो गूगल के पिक्सल डिवाइसेस होते हैं या स्टॉक एंड्रॉइड वाले जो डिवाइस होते हैं उसमें भी नेटिव कॉल रिकॉर्डिंग नहीं होती, आपको थर्ड पार्टी जो है कॉल रिकॉर्डर उसमें डालना पड़ता है। अब एंड्रॉइड के अंदर वो फ्लेक्सिबिलिटी है, iOS के अंदर भी है, लेकिन आपको उसको जेल ब्रेक करना पड़ेगा, एप्पल का जो ये पूरा रेस्ट्रिक्शन है इससे बाहर निकलना पड़ेगा जब जाके आप कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो। तो बहुत ज़्यादा चांस है कि कॉल रिकॉर्डिंग ना आए, लेकिन 10 टू 20% चांस हम दे भी सकते हैं कि कॉल रिकॉर्डिंग आ जाए और उसके लिए विश भी कर सकते हैं, उसके लिए प्रे भी कर सकते हैं। तो आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या ये कॉल रिकॉर्डिंग वाला फीचर आएगा या ये screenshot फेक है, क्या ये screenshot कोई इंटरनल बिल्ड का है जहाँ पे सिर्फ एप्पल के एम्प्लॉयज़ ही इसको इस्तेमाल कर पाएंगे कुछ टेस्टिंग पर्पस के लिए? जो भी आप सोचते हो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, और क्या आप चाहते हैं कि सच में कॉल रिकॉर्डिंग आपके iPhone पे आए, इसके बारे में भी आप लिख के मुझे बता सकते हैं। वीडियो के स्टार्टिंग में आपको मैंने Dr.Fone के बारे में बताया था, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसको चेकआउट जरूर कीजिए, उस पर डिस्काउंट कूपन है, उसको अप्लाई करके आप डिस्काउंट पा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.